सो दोस्तों, जैसे कि आप सभी ने वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि किस तरीके से जो है हम लोग रिंग एप्लीकेशन से पर्सनल लोन ले सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे, मैंने यहाँ पर जो है लोन के लिए अप्लाई किया था और लोन अमाउंट जो है मुझे दोस्तों मिल चुका है। कितना दोस्तों अमाउंट मिला हुआ वो आपके स्क्रीन के सामने है दोस्तों, देख सकते हैं आप हमारे स्क्रीन पर तीन हज़ार तीन सौ साठ रुपये, यानी कि दोस्तों तैंतीस सौ साठ रुपये का दोस्तों मेरा जो है लोन अप्रूवल आया हुआ है दोस्तों। और इस अमाउंट को मैं चाहूँ तो डायरेक्ट बैंक अकाउंट के अंदर भी दोस्तों ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। तो इस वीडियो में दोस्तों आज मैं आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं दोस्तों कि किस तरीके से जो है हम लोग रिंग एप्लीकेशन से दोस्तों पर्सनल लोन ले सकते हैं। मैंने दोस्तों आज से करीब दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियोज़ बनाया था, करीब चार महीना पहले मैंने एक वीडियो बनाया हुआ था जिसमें आप सभी का काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि सर हम रिंग एप्लीकेशन से किस तरीके से लोन अप्लाई करें बताइए, क्योंकि यहाँ पर जो है दोस्तों पहले रिंग एप्लीकेशन के अंदर कुछ अलग सिस्टम था, लेकिन अब यहाँ पर जो है काफ़ी चीज़ चेंज हो चुका है। रिंग एप्लीकेशन के अंदर काफ़ी चीज़ यहाँ पर जो है दोस्तों बदलाव हो चुका है। तो इस वीडियो में दोस्तों आज मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस में बताने वाला हूँ कि किस तरीके से मैंने यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई किया था और आप किस तरीके से दोस्तों लोन के लिए अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर जो है आपको अगर पैसे कहीं पर भी नहीं मिल रहा है, लोन अगर आपको कहीं पर नहीं मिल रहा है, तो इस वीडियो को जो है बिना स्किप किए एंड तक देख लेना। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर इसीलिए मैं आपको सबसे पहले प्रूफ दिखा दिया कि यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मेरा जो है यहाँ पर तैंतीस सौ का यहाँ पर जो है मेरा लोन अप्रूव हुआ है। इस अमाउंट को चाहूँ तो डायरेक्ट मैं बैंक अकाउंट के अंदर यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं दोस्तों ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र बैंक। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा दोस्तों, बैंक ट्रांसफ़र में क्लिक करके इस पैसे को डायरेक्ट बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र कर सकूँगा। तो कैसे लेना है चलिए मैं जानते हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको अपना मोबाइल के प्ले स्टोर में आना है एंड एप्लीकेशन आपको सर्च करना है रिंग एप्लीकेशन। मैंने दोस्तों पहले से एक अकाउंट लॉगिन करके रखा हुआ तो यहाँ पर मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। एंड यहाँ पर दोस्तों डिलीट करने के बाद हम ओपन बटन में क्लिक, यहाँ पर ओपन बटन में जैसे क्लिक करते हैं, ध्यान से देखना सारा चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस दिखा रहा हूँ। एप्लीकेशन को दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको अलाउ करने के लिए बोला जाएगा, तो आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है एंड आपको सबमिट बटन में क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपना उसी मोबाइल नंबर को डालना है जो मोबाइल नंबर अभी तक जो है आपने हो सकता है दोस्तों लोन अप्लाई करने की कोशिश किया होगा रिंग एप्लीकेशन के अंदर, लेकिन लोन नहीं मिला होगा, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। यहाँ पर जो है आपको बिल्कुल न्यू मोबाइल नंबर डाल के सबमिट में क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे दोस्तों एक ओटीपी भेजा जाएगा। तो चलिए पहले यहाँ पर मोबाइल नंबर डालता हूँ। आपके मोबाइल नंबर पे दोस्तों एक ओटीपी सेंड किया गया है। ओटीपी दोस्तों यहाँ पर आपको डालना है। अगर आप यहाँ पर दोस्तों अगर आपका मोबाइल नंबर अगर आपका जो है इसी मोबाइल पे लगा हुआ है तो ऑटोमेटिक दोस्तों ऑटो रिडायरेक्ट कर देगा। और अगर आपका दूसरा मोबाइल नंबर अगर आपका हो सकता है नंबर आप अलग जगह रखें जिस, जिस नाम से लोन ले रहे हैं, तो यहाँ पर आपको अलग से यहाँ पर मैसेज डाल के आपको यहाँ पर वेरीफाई में क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पर मोबाइल नंबर ओटीपी डाल के वेरीफाई कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे आप जैसे अपना ओटीपी डाल देते हैं उसके बाद आपको एक्सेप्ट एंड रीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है इसको सारा चीज़ को यहाँ पर क्या करना है, फटाफट से एक्सेप्ट एंड रीड में आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे आप आ जाते हैं, आने के बाद यहाँ पर जो है आपको अपना फर्स्ट नाम डालना होगा।
उसके बाद आपको अपना लास्ट नाम डालना है और ध्यान से देखिएगा यहाँ पर जो है सारा चीज़ आपको अच्छे तरीके से फिल करना है सारा चीज़। अगर आप एक भी डिटेल यहाँ पर मिस मिसमैच कर देते हैं तो आपका लोन अमाउंट जो है दोस्तों रिजेक्ट भी हो सकता है। तो ये सारा चीज़ दोस्तों आप अपने हिसाब से देख करके अच्छी तरीके से फिल करेंगे। तो यहाँ पर मैं चलिए फर्स्ट नेम डाल देता हूँ। जैसे कि अगर आपका नाम राहुल है, राहुल कुमार, तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आप डालेंगे, यहाँ पर क्या डालेंगे, राहुल डालेंगे, उसके बाद कुमार डालेंगे, उसके बाद दोस्तों आप अपना मम्मी का नाम डालेंगे, मदर नेम। उसके बाद दोस्तों आपको अपना एक ईमेल आईडी को यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद ईमेल आईडी डालने के बाद आपको अपना यहाँ पर जो है डेट ऑफ बर्थ कुछ सेलेक्ट करना होगा। जो भी डेट ऑफ बर्थ आपका होगा दोस्तों आधार कार्ड के हिसाब से वो डेट ऑफ बर्थ को आप यहाँ पर डालेंगे अच्छी तरीके से। और जेंडर में आपको यहाँ पर मेल फीमेल का ऑप्शन मिलता है, आप मेल हैं या फीमेल हैं वो आप यहाँ से चूज़ करेंगे। हम मेल हैं तो मेल चूज़ करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपना पिन कोड डालना है। जो पिन कोड आपके दोस्तों आधार कार्ड के पीछे लिखा हुआ रहता है छः अक्षर का, यानी कि दोस्तों आपको अपना एरिया का पिन कोड वो होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चलिए फटाफट से पिन कोड डाल के यहाँ पर नेक्स्ट कर देता हूँ फटाफट से, आपको भी यहाँ पर पिन कोड डाल देना है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप यहाँ पर आप अपना सारा डिटेल डाल देते हैं, डालने के बाद आपका यहाँ पर आईडी जो है आपके सामने इस तरीके का शो करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले जो है आपको वेरिफिकेशन करना होगा आधार कार्ड से। तो आधार कार्ड से वेरिफिकेशन करने के लिए आपको यहाँ पर जो है डिजी लॉकर पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर दोस्तों जैसे डिजी लॉकर पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने दोस्तों डिजी लॉकर का दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है। उसके बाद दोस्तों जैसा ये कैप्चर में दोस्तों बॉक्स में जो लिखा हुआ है, जैसे कि आपका जो यहाँ पर जो नंबर आपको जो लिख करके आ रहा है वो सेम नंबर आपको यहाँ पर डाल करके नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पर फटाफट से आधार कार्ड का डिटेल डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी भेजा गया है, ओटीपी डालेंगे और यहाँ पर आप कंटिन्यू करेंगे। तो ओटीपी आपको अच्छी तरीके से फिल करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का दोस्तों आपको परमिशन मांगेगा, यहाँ पर आपको इसे अलाउ कर देना है फटाफट से। ये डिजी लॉकर का परमिशन मांग रहा है। एंड यहाँ पर दोस्तों आपका सक्सेसफुल इस तरीके का दोस्तों वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको इस यहाँ पर जो है अलाउ करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको अपना एक सेल्फी अपलोड करना है दोस्तों, क्लिक करना है फोटो आपको। तो इस बॉक्स पर आपको जो है अच्छे तरीके से दोस्तों एक सेल्फी खींचना है। तो चलिए मैं फटाफट से सेल्फी खींच देता हूँ। फाइनली दोस्तों यहाँ पर जो है हमारा सेल्फी दोस्तों अपलोड हो चुका है सक्सेसफुल। अब आपको यहाँ पर जो है प्रोसीड बटन में क्लिक करना है। तो ध्यान से दोस्तों देखते जाना, रिंग एप्लीकेशन से लोन लोन लेना है तो। और अगर आपको इस एप्लीकेशन से दोस्तों लोन किसी भी कारण से अगर रिजेक्ट हो जाता है तो मैंने एक दूसरा एप्लीकेशन का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों कमेंट सेक्शन में पिन किया है, वहाँ से जरूर अप्लाई कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख करके जाना। तो यहाँ पर मैं प्रोसीड करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपना पैन कार्ड का दोस्तों नंबर डाल करके जो है प्रोसीड बटन में क्लिक करना है। तो चलिए फटाफट से मैं पैन कार्ड का दोस्तों नंबर डाल देता हूँ, आपको भी अच्छी तरीके से डाल देना है। जैसे दोस्तों हम अपना पैन कार्ड का नंबर डालते हैं उसके बाद दोस्तों आपके सामने दोस्तों इनकम डिटेल आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर इनकम डिटेल में दोस्तों आप सबसे पहले यहाँ पर जो है सेल यहाँ पर जो है सैलरीड आप हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं वो आप यहाँ से चूज़ करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड में क्लिक करेंगे।
आपका दोस्तों यहाँ पर जो है पर्सनल एनुअल इनकम कितना है, तो यहाँ पर मैं 3 से 6 लाख के बीच में डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको एक टर्म एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करके प्रोसीड बटन में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपना पिन बना लेना है दोस्तों, 4 अंक का पिन। याद रखना दोस्तों ये पिन जो है आपके पासवर्ड के हिसाब से दोस्तों काम करेगा, यानी कि आपके मोबाइल पे जिस तरीके से पासवर्ड रहता है उसी तरीके से इस एप्लीकेशन का आपका पिन बनाया बन रहा है। तो यहाँ पर आप अपना 4 अंक का पिन डालेंगे, उसके बाद आप सबमिट में क्लिक करेंगे तो जो भी दोस्तों यहाँ पर जो है आपको लोन मिलना रहेगा, जो अमाउंट मिलना रहेगा वो आपको शो कर देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने दोस्तों इस तरीके का मैसेज आपको मिलेगा, your congratulations, यानी कि दोस्तों जो लोन अमाउंट है दोस्तों आपको कितना मिला है ये आपको शो कर देगा। हालांकि हमने ब्लर करके रखा हो दोस्तों कितना मिला है वो मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले जो है इस ऑफर को आपको एक्टिवेट करना होगा, जिसके लिए आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस में एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों एक्टिवेट ऑफर में क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा ऑफर देख पा रहे हो दोस्तों, मैंने यहाँ पर जो है हमारा ऑफर जो दोस्तों कितना मिला हुआ है, अवेलेबल लिमिट दोस्तों देख सकते हैं 3360 रुपये। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। अब आपको दोस्तों इस पैसे को ट्रांसफर करने के लिए ट्रांसफर टू बैंक में क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों आप अपना बैंक का दोस्तों आईएफएससी कोड डालेंगे, अकाउंट नंबर डालेंगे, कंफर्म अकाउंट नंबर डालेंगे, अकाउंट होल्डर नेम डालेंगे दोस्तों, और यहाँ पर अकाउंट टाइप चूज करेंगे आपका अकाउंट किस तरीके का है। और यहाँ पर दोस्तों डालने के बाद जो है आपको कंटिन्यू बटन में क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों हमारा यहाँ पर जो है बैंक डिटेल मैंने यहाँ पर दोस्तों फिल कर दिया है एंड यहाँ पर 3360 रुपये मिला हुआ है। तो मुझे दोस्तों 3300 रुपये निकालना है, तो जिसके लिए हम यहाँ पर 3300 निकालने के लिए यहाँ पर हम क्या करते हैं दोस्तों पे नाउ में जैसे क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके का फिर से एक इंटरफेस आएगा, सारा रीड एंड एक्सेप्ट आपको यहाँ पर करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर फटाफट से एक्सेप्ट करना है। उसके बाद दोस्तों जो पिन मैंने आपको बताया था दोस्तों, जो पासवर्ड, वो पासवर्ड आपको यहाँ पर अच्छी तरीके से डालना है, कंफर्म करना है। उसके बाद दोस्तों ये पैसा जो है आपके बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों ट्रांसफर कर दिया गया है। तो इस तरीके से दोस्तों रिंग एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं, जो कंप्लीट प्रोसेस मैंने दिखाया। वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता है नेक्स्ट।